सरकार की अतिमहत्वाकांची योजना समा गई भृष्टाचार के मुह में अधिकारी कर्मचारियों के मिली भगत से सरकार की महत्वाकांची योजना पर लगाया जा रहा धब्बा आखिर कब भृष्टाचारियों पर होगी कारिवाही आप सभी का अभिवादन मैं सुनी कुमार तरपाठी फिर हाजिर हूं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ सरकार की अति महत्वा कांची योजना मनरेगा की उडाई जा रही धजियां अधिकारियों कर्मचारियों के मिली भगत से मनरेगा योजना के अंतरगत जन्पद देश-प्रदेश के तमाम मजदूर भुखमरी की कगार पर पहुँच चुके हैं कोरोना काल में भी मनरेगा के तहत ही लाखों मजदूर की रोजी-रोटी का जीवन यापन होता था जब सारे व्योसाय बंद थे तम मनरेगा योजना चालू था इसके बावजोद भी जहां सरोवर तालाव योजना खुदाई के तहत लाखों मजदूर काम पाते थे वहीं आज पूजी पतियों बड़े बड़े लोगों को लाब पहुचाने के अंतरगत जेसीबी मसीन के द्वारा अमरत सरोवर तालावों की खुदाई करके सरकार अधिकारी कर्मचारियों मनरेगा मजदूरों को ठगने और भुखमरी की कगार पर धकेलने का कारे करते हैं जनपन भर में जहां सैकुदों तालावों की खुदाई होती है आम जनता के टैक्स का करोणों रुपए खर्च होता है लेकिन मनरेगा मजदूर ठगा जा रहा जाता है या भाजपा सरकार की योजना जहां मनरेगा बजट कम कर दिया गया है वही मजदूरों का भी जगने का कारे कर रही है करोनों दिये जलाकर तिरंगा यात्रा जैसी फिजोल खर्ची करके सरकार अपनी नकामी को छिपाने का प्रियास करती है विकास खंड हरक के ग्राम पंचायत सेठमव का अमरत सरोवर तालाव खुदाई की इस्थित से साफ जलकता है ये मजदूरों के अधिकार शीन कर भुखमरी की कगार पर धकेलने का कारे सरकार ने किया है ये थी दिनेश कुमार बर्मा की एस्पेसल रिपोर्ट